तो आप कैसे एक वीडियो प्लेयर क्रिएट कर कर उसको एडमॉब या Adsterra से Monetize कर सकते हैं, आज मैं आपको बताऊँ। एंड दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे यहाँ पर छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आएँ तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पे प्यारा सा लाइक भी कर दें। तो मोबाइल ऐप क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको DEEPSEEK के ऊपर आना है और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अब आपको यह डिसाइड करना है कि आप किस टाइप की ऐप बनाना चाहते हैं। जैसे कि इस वीडियो में आपको यहाँ पर एग्जांपल देने वाला हूँ वीडियो प्लेयर का, तो मैं आपको यहाँ पर वीडियो प्लेयर बनाना सिखाऊंगा। अगर आपने वीडियो प्लेयर नहीं देखा है तो मैं आपको बता दूं, जैसे कि आप VLC का यूज़ करते हैं या MX प्लेयर का यूज़ करते हैं वीडियोस को देखने के लिए, उसी प्रकार का वीडियो प्लेयर मैं आपको यहाँ पर बनाकर दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो प्लेयर क्रिएट करने के लिए हमें यहाँ पर कोड्स की आवश्यकता होगी और कोड्स बनाने के लिए हमें यहाँ पर प्रॉम्प्ट की आवश्यकता होगी और प्रॉम्प्ट आपको मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम चैनल के ऊपर। तो मेक श्योर आप मेरे टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सअप चैनल को ज्वाइन कर लें। तो सिंपली आपको मेरे व्हाट्सअप चैनल के ऊपर जाना है, इसको ज्वाइन कर लेना है, या फिर आपको मेरे टेलीग्राम चैनल के ऊपर जाना है, इसको ज्वाइन कर लेना है। दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। तो पहले आपको मेरे टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सअप चैनल को ज्वाइन कर लेना है एंड वहाँ पर आपको प्रॉम्प्ट मिल जाएगी। जैसे कि मैंने यहाँ पर अपनी प्रॉम्प्ट सेव कर रखी है जो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। तो यहाँ से मैं अपनी प्रॉम्प्ट को कॉपी कर लूँगा। अगेन आपको DEEPSEEK के ऊपर आना है, यहाँ पर प्रॉम्प्ट को कॉपी एंड पेस्ट करना है, डीप थिंक इसके ऊपर क्लिक करना है, देन रन इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब DEEPSEEK यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर देगा। अच्छे से आपकी प्रॉम्प्ट को यहाँ पर एनालाइज करेगा, उसको अच्छे से यहाँ पर ब्रेक करेगा, ढंग से उसको समझेगा, उसको यहाँ पर अच्छे से एनालाइज करेगा, उसी के बाद ही आपको यहाँ पर कोड्स बना कर देगा। तो हम यहाँ पर कुछ सेकंड का वेट करते हैं और कोड्स हमारे यहाँ पर बन जाएंगे। So you can see DeepSeek ने हमें यहाँ पर कोड्स बना कर दे दिए जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब मुझे यहाँ पर चेक करना है जो कोड्स यहाँ पर बना है वो प्रॉपरली वर्क कर रहा है या नहीं भी कर रहा है। तो उसके लिए मैं यहाँ पर आऊँगा, रन इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। तो यहाँ पर इसने मुझे एक बेसिक ऐप का स्ट्रक्चर बना कर दे दिया है। अब इसके अंदर वीडियो प्ले होती है या नहीं होती वो भी मुझे चेक करना पड़ेगा। तो इसके लिए मुझे यहाँ पर वीडियो को ऐड करना पड़ेगा। तो मैं ऐड वीडियो इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। यहाँ पर आपके डिवाइस का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पर इस वीडियो को ओपन कर लेता हूँ तो वीडियो यहाँ पर ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर वीडियो प्ले भी हो रही है। तो कहने का मतलब ये है वीडियो प्लेयर यहाँ पर अच्छे से वर्क कर रहा है। तो हमने यहाँ पर बेसिक वीडियो प्लेयर क्रिएट कर लिया है जिसको मुझे ऐप में चेंज करना है। और इस वीडियो प्लेयर को ऐप में चेंज करने के लिए हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, हमें पहले अपने कोड्स को होस्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ से मैं कोड्स को कॉपी कर लेता हूँ और होस्ट करने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं GitHub का।
तो सिंपली आपको जाना है GitHub के ऊपर, इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना। जैसा आप GitHub के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा प्लस का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा न्यू रेपोजिटरी का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर अपनी रेपोजिटरी का नेम टाइप करना है, जैसे कि मैं इसका नेम यहाँ पर टाइप कर देता हूँ वीडियो, इस प्रकार से टाइप कर देता हूँ, तो नेम यहाँ पर अवेलेबल है। उसके बाद आपको पब्लिक इसके ऊपर क्लिक करना है, देन क्रिएट रिपोजिटरी इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई देगा क्रिएट ए न्यू फाइल का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जो आपने अभी कोड को कॉपी किया था ना, उस कोड को यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर देना है इस तरीके से। यहाँ पर आपको अपनी फाइल का नेम देना है, जैसे कि मैं यहाँ पर फाइल का नेम दे देता हूँ index dot S T M L, यही नेम आपको भी देना है। देन उसके बाद आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा कमिट चेंजेस का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। कमिट चेंजेस अगेन इसके ऊपर क्लिक कर देना है। कोड आपके यहाँ पर सेव हो जाएंगे। अब मुझे यहाँ पर अपने कोड को होस्ट करना है, मीन्स उसको पब्लिश करना है। तो पब्लिश करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स के ऊपर, देन यहाँ पर आपको पेजेस का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ब्रांच का ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पर आपको नन दिखाई देगा, तो आपको यहाँ पर मेन को चूज़ करना है, देन सेव इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो कोड आपके यहाँ पर सेव होने स्टार्ट हो जाएंगे और कुछ ही मिनटों में आपके कोड यहाँ पर सेव हो जाएंगे। जैसे ही आपका कोड यहाँ पर सेव हो जाएगा तो यहाँ पर आपको आपकी वेबसाइट का लिंक दिखाई देगा। अब आपको अपनी वेबसाइट को monetize करना है, मीन्स आपको अपनी ऐप को monetize करना है। तो ऐप को monetize करने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं Adsterra या फिर गूगल एडमॉब का। तो इन्हीं के माध्यम से हम अपनी ऐप को monetize करेंगे और आपको कैसे monetize करना है वो मैं आपको बताता हूँ, जो कि ऑलरेडी मैं आपको अपनी पिछली कुछ वीडियोस में बता चुका हूँ। मैं आपको पहले बता चुका हूँ कैसे आप अपनी ऐप या वेबसाइट को monetize कर सकते हैं। अगर आपको डिटेल में ट्यूटोरियल देखना है कैसे आपको Adsterra या AdMob के माध्यम से अपनी ऐप या वेबसाइट को monetize करना है, तो आपको हमारे प्रीवियस वीडियोस को देख लेना है। वहाँ पर आपको डिटेल में पता लग जाएगा कैसे आपको monetize करना है। यहाँ पर मैं आपको क्विक बता देता हूँ। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ये चेक करेंगे कि हमारे वेबसाइट का लिंक यहाँ पर जनरेट हुआ है या नहीं हुआ है। तो इसके लिए हम यहाँ पर आएंगे, रिफ्रेश इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो लिंक आपका यहाँ पर जनरेट हो चुका है। तो यहाँ से आपको अपनी वेबसाइट के लिंक को कॉपी कर लेना है। अब आपको इसको अब आपको इसको Adsterra या AdMob के अंदर ऐड कर देना है, तो आपको ऐड वेबसाइट इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको इसको ऐड कर देना है, तो मैं इसको कंप्लीट इस तरीके से कर देता हूँ। फिर कैटेगरी चूज़ करना है, जैसे मान लो यहाँ पर मैं सोशल कैटेगरी चूज़ कर लूँगा। बैनर इसके ऊपर टिक करना है, बैनर चूज़ करना है, ऐड इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इस तरीके से आपको यहाँ पर अपनी वेबसाइट को ऐड कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर अपनी वेबसाइट ऐड करेंगे तो आपकी वेबसाइट यहाँ पर दिखाई देगी। उसके बाद आपको अपनी वेबसाइट के ऊपर क्लिक करना है, ऐड न्यूट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करके देखता हूँ तो यहाँ पर एक्टिव है। फिर गेट कोड इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ से आपको अपनी वेबसाइट के कोड को कॉपी कर लेना है। अगेन आपको यहाँ पर आना है। अब आपको बैक में जाना है, अगेन बैक जाना है, अगेन बैक जाना है। एंड यहाँ पर आपको index dot H T M L का पेज दिखाई देगा, आपको इसको ओपन कर लेना है। अब आपको बॉटम में जाना है, यहाँ पर आपको बॉडी के ऑप्शन को फाइंड करना है और इसी के नीचे ही आपको अपनी ऐड की स्क्रिप्ट को कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। तो मैं बॉटम में जाता हूँ एंड यहाँ पर आपको बॉडी का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, एंटर इसके ऊपर क्लिक कर देना है। पहले मुझे इसको अनेबल करना पड़ेगा, तो एडिट दिस फाइल इसके ऊपर मैं क्लिक कर दूंगा। अगेन मुझे बॉटम में जाना पड़ेगा क्योंकि बिना उसके एडिटिंग एडिट ये नहीं हो सकती है ना, एडिट करना पड़ेगा ना, तो एडिट के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा। अगेन बॉटम में हम जाएंगे, यहाँ पर बॉडी का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इसके ऊपर क्लिक करना है, एंटर पे क्लिक करना है। जो कोड आपने वहाँ से कॉपी किया था उसको यहाँ पर सेव कर देना है। फिर अगेन आपको ऊपर आना है, कमिट चेंजेस इसके ऊपर क्लिक कर देना है, कमिट चेंजेस इसके ऊपर क्लिक कर देना है और कोड आपके यहाँ पर क्या हो जाएंगे, सेव हो जाएंगे। अगेन आपको सेटिंग्स के ऊपर जाना है, पेजेस के ऊपर जाना है, अगेन आपको उसको पब्लिश कर देना। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ से आपको अगेन रन करना पड़ेगा, फिर सेव करना पड़ेगा, अगेन मेन करना पड़ेगा, फिर सेव करना पड़ेगा। तो अगेन आपकी वेबसाइट पब्लिश हो जाएगी और उसके ऊपर ऐड दिखनी स्टार्ट हो जाएगी। तो इस तरीके से आप अपनी वेबसाइट के ऊपर ऐड लगा सकते हैं। सेम प्रोसेस है AdMob का। आपकी, आ-, आपने जो यहाँ पर अपनी ऐप वगैरह क्रिएट की ना, उसको आपको AdMob के अंदर ऐड कर देना है। तो यहाँ पर आपको ऐप्स का ऑप्शन दिखाई देगा, इसके माध्यम से आप यहाँ पर इसको ऐड कर सकते हैं। फिर उसके बाद आपको ऐड न्यूट इसके ऊपर क्लिक करना है, ऐड न्यूट के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ से ऐड न्यूट जनरेट करना है और जैसे मैंने आपको बताया था सेम उसी तरीके से ऐड न्यूट को सेव करना है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर AdMob या Adsterra के माध्यम से ही अपनी वेबसाइट को monetize कर सकते हो। अब आपको अपनी वेबसाइट को ऐप में कैसे बदलना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा, इसके लिंक को मैं दोबारा कॉपी कर लूँगा इस तरीके से। जो यह वेबसाइट का लिंक था ना, इसको मैं कॉपी कर लूँगा। उसके बाद आपको इस वेबसाइट के ऊपर जाना है जिसका नाम क्या है, Web into App. इसके ऊपर आना है, अकाउंट क्रिएट कर लेना है, मेकर इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा यूआरएल का, तो यहाँ पर आपको अपने यूआरएल को कॉपी एंड पेस्ट करना है।
ऐप का नेम दे देना है, देन नेक्स्ट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब कैनवा के माध्यम से आपको अपनी ऐप के लिए आइकन क्रिएट करना है, जिसको यहाँ पर सेट कर देना है। देन मेक ऐप इसके ऊपर क्लिक कर देना है। कुछ मिनट का प्रोसेस यहाँ पर कंप्लीट होगा और इस तरीके से आपकी ऐप यहाँ पर बनकर रेडी हो जाएगी। जितनी भी ऐप आपने यहाँ पर क्रिएट की होगी ना, सारी ऐप आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगी। अब आपको इसकी APK को कैसे डाउनलोड करना है वो बताता हूँ। तो उसके लिए आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, डाउनलोड इसके ऊपर क्लिक करना है। आपकी ऐप की APK यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी, जिसको आप प्रमोट कर सकते हैं। अब बात करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट की कि आपको अपनी ऐप को कैसे प्रमोट करना है। तो प्रमोट करने की आपको यहाँ पर बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। सिंपली आपको हमारे चैनल के ऊपर जाना है, प्लेलिस्ट के ऊपर क्लिक करना है। फ्री ट्रैफिक की बहुत सारी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, सभी की प्लेलिस्ट को ध्यान से देखना है, सारी वीडियोस को ध्यान से देखना है। 200 प्लस फ्री के ट्रैफिक सोर्स मिल जाएंगे, जिसके ऊपर आप अपनी ऐप को प्रमोट कर सकते हैं, मैक्सिमम इंस्टॉल्स निकलवा सकते हैं और उसके माध्यम से आप यहाँ पर रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पर अपनी ऐप को भी प्रमोट कर सकते हैं। आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। कैसे आपको वीडियो प्लेयर की ऐप क्रिएट करना है वो भी आपको समझ में होगा। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो मैं आपसे यहाँ पर रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो के ऊपर कम से कम हंड्रेड लाइक्स लेके आएँ, ताकि इसी टाइप का औसम कंटेंट हम आपके साथ शेयर कर पाएँ।